नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में हाल ही में एक पिटिशन की सुनवाई के समय सुप्रीम कोर्ट ने सजेशन दिया कि क्यों ना great Indian bustard, which is a critically endangered species bird है एक, उसको संरक्षित करने के लिए प्रोजेक्ट GIB शुरू किया जा सकता है, लॉन्च किया जा सकता है। क्या है पूरी न्यूज़, क्या क्या कहा गया है, आइए जानते हैं आज के सेशन में। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर for all my class update schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी Special Classes and plus courses के लिए। Special classes are free classes, ये फ्री क्लासेस हैं। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 और आप ये क्लास अटेंड कर सकते हैं। चलिए न्यूज़ देख लेते हैं। तो एक पिटिशन जो थी जिसमें कहा गया है कि प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए endangered bird great Indian bustard को, सुप्रीम कोर्ट ने वेडनेसडे को कहा कि अगर प्रोजेक्ट GIB को लाया जा सकता है on the lines of project tiger, तो ऐसा लॉन्च किया जाना चाहिए, उससे हम इस बर्ड को सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर एग्जैक्टली उन्होंने कोट अनकोट कहा है कि जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर हमारे पास है, क्या ऐसा हो नहीं सकता कि इस तरह का कोई मैकेनिज्म हम लेकर आए, सेम मैकेनिज्म हम लेकर आए जिससे कि फोकस लाया जा सके great indian bustard पे भी, like having project great Indian bustard. ये जो बेंच थी सुप्रीम कोर्ट की जो पिटिशन सुन रही थी उसमें थे doctor C J I D Y Chandrachud, justice A S Bopanna and justice V Ramasubramanian. इन्होंने इस बारे में इस पिटिशन के रिस्पॉन्स में कहा। सो great indian bustard के बारे में जान लेते हैं पहले। तो ये एक बहुत ही बड़ी बर्ड है जो जेन मेनली Rajasthan और Gujarat में पाई जाती है, भारत में मेनली यहाँ पाई जाती है। Now in the comment section I you will tell me और कौन-कौन से राज्यों में GIB पाई जाती है। मेजरली Gujarat और Rajasthan में, कुछ पाकिस्तान के पास में भी पाई जाती है, लेकिन इसके अलावा कौन से राज्य में आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और इसको IUCN के द्वारा क्रिटिकली एंडेंजर्ड घोषित किया गया है by the International Union of Conservation of Nature. जहां इसका जो हिस्टोरिक रेंज है वो इंक्लूडेड है in much of the Indian subcontinent. जैसा कि मैंने आपको बताया कि केवल इन दो राज्यों में नहीं और भी राज्यों में जो आपको मुझे बताना है, लेकिन अब ये घटकर 10% तक ही रह गया है केवल। Now it is limited to 10% only. और ये among, this is among the heaviest birds with flight, जो उड़ सकती हैं उसमें सबसे ज़्यादा भारी ये बर्ड्स हैं। ये जनरली कैसी जगहों पर पाई जाती हैं? GIBs प्रेफर करती हैं ग्रास लैंड्स अपने हैबिटेट के लिए, तो ग्रास लैंड्स वाला एरिया इनके लिए चाहिए होता है। टेरेस्ट्रियल बर्ड है, हम सभी जानते हैं बर्ड्स हैं, टेरेस्ट्रियल बर्ड हैं। ये अधिकतर अपना समय ग्राउंड पे बिताती हैं और ये फीड करती हैं इंसेक्ट्स पे, लिजर्ड्स पे, ग्रास सीड्स एटसेट्रा पे। Now GIB are considered as the flagship bird species of grassland. ये ग्रासलैंड जो इकोसिस्टम है उसके लिए फ्लैगशिप बर्ड स्पीशीज है। What is a flagship bird species? Flagship bird species वो होता है जिसको एक तरह से एक आइकन की तरह देखा जाता है, जो बाकी के जो इकोसिस्टम के जो बाकी स्पीशीज हैं उनके सर्वाइवल के लिए एसेंशियल होता है। ठीक है, तो ये फ्लैगशिप स्पीशीज है और इसलिए इसके जो बैरोमीटर्स हैं ग्रासलैंड की इकोसिस्टम के, यहाँ पर ये कितनी है, ये कितना सर्वाइव कर पा रही हैं, वो कहीं ना कहीं डिफाइन करता है the health of grassland ecosystem. तो इनकी जो पॉपुलेशन है वो इकोसिस्टम की, ग्रासलैंड इकोसिस्टम की हेल्थ को भी डिटरमाइन करती है, क्योंकि ये फ्लैगशिप स्पीशीज हैं। नाउ क्यों एंडेंजर्ड हैं, तो इस बारे में पहले भी काफ़ी ज़्यादा बात हुई है, लेकिन सबसे बड़ा जो थ्रेट है GIBs को वो है ओवरहेड पावर ट्रांसमिशन लाइंस का, जो बिजली की तारें होती हैं ना उनसे, क्योंकि इनका जो फ्रंटल विजन है काफ़ी पुअर होता है, तो ये स्पॉट नहीं कर पाती हैं पावर लाइंस को एक डिस्टेंस से, और ये इतनी हैवी है कि जब वो पावर लाइन के उस लाइन के पास पहुंचती है तो ये अपना रास्ता चेंज नहीं कर पाती हैं, जिस वजह से ये कोलाइड करती हैं with the cables and they die. According to World Wildlife Institute of India WII, Rajasthan में ही 18 GIBs की मृत्यु होती है हर साल because of this collision with the overhead power lines. ठीक है, चलिए इसके साथ साथ अगर कंजर्वेशन एफर्ट की हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने अप्रैल 2021 के अपने ऑर्डर में कहा था कि जो ओवरहेड पावर ट्रांसमिशन लाइंस हैं in the core and potential GIB habitats, जो कि काफ़ी ज़्यादा बिछी हुई हैं इन Rajasthan Gujarat एरिया, उनको लेकर ये कहा गया था, ये आदेश भी दिया गया था, ऑर्डर भी दिया गया है कि भाई उनको आप अंडरग्राउंड कर दीजिए जो भी इनके हैबिटेट के आसपास लाइन्स हैं, because this is one of the reasons जिसकी वजह से इनकी जनसंख्या घटती जा रही है। वेंसडे की हियरिंग में भी कोर्ट ने रिपोर्ट मांगी है from the chief secretaries of Gujarat and Rajasthan के अगले छः हफ्ते में उनको रिपोर्ट मिलनी चाहिए on the installation of bird diverters, reflectors जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जो रिफ्लेक्ट करने में मदद करते हैं बर्ड्स को, ठीक है। पावर केबल्स पर लगते हैं दी प्रायोरिटी एरियाज, जो भी प्रायोरिटी एरिया जहाँ पर ज़्यादा इस तरह के हादसे देखने को मिल रहे हैं। साथ में ये भी कहा गया है कि जो एक असेस भी कीजिए total length of transmission lines जिसको अंडरग्राउंड करने की ज़रूरत है इन दो राज्यों में, ये भी इस आदेश में या इस ऑर्डर में या हियरिंग में कहा गया है ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हाल ही में। नाउ GIB जैसा कि मैंने बताया IUCN में क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, इसके साथ साथ ये Indian wildlife protection act जो WPA 1972 का, उसमें शेड्यूल वन में है, विच कमांड्स या which gives it the highest level of protection. इसके साथ साथ CMS convention में भी प्रोटेक्शन में है in appendix one of CITES और क्रिटिकली इंडेंजर्ड है in the IUCN red list. साथ साथ ये national wildlife action plan का हिस्सा भी है जहाँ पे इनके संरक्षण के लिए काम किया जाए, 2002 से लेकर 2016 तक था ये। इसके साथ साथ इनको आइडेंटिफाई किया गया is one of the species for recovery programme, जिनको रिकवर किया जाने की तरफ प्रयास करना आवश्यक है, मतलब इनको इनकी ब्रीडिंग को असिस्ट करके इस तरह की चीज़ें करके ताकि इनको रिकवर किया जा सके under the integrated development of wildlife habitats of the ministry of environment and forest and climate. ठीक है, तो ये सब प्रयास इसमें किए जा रहे हैं ऑलरेडी। इसी के साथ साथ अगर हम इनकी जनसंख्या की बात करें फिलहाल तो GIB Rajasthan की स्टेट बर्ड तो है ही, और ये India की सबसे ज़्यादा क्रिटिकली इंडेंजर्ड बर्ड कैटेगरी में भी आती है। 2021 की रिपोर्ट के according, report of IUCN, IUCN ने ये आंकड़े दिए हैं, ये बिल्कुल अपने वर्ज पर है एक्सटेंशन के, जब इनकी जनसंख्या केवल दो, पाँच, पचास से दो सौ उनचास बताई जा रही है कि अभी अगर लाइव बर्ड्स की हम बात करें तो 50 से दो सौ उनचास बर्ड ही लाइव हैं फिलहाल, तो एक्सटिंक्शन की कगार पर पहुंच चुकी हैं। तो let's see सरकार इस बारे में क्या डिसीजन लेती है और फ्रॉम द एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री क्या किया जाता है। आगे देखेंगे इसके बारे में। रफ्तार एक्सेलरेट शुरू हो चुके हैं 1 दिसंबर से दोस्तों, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए, जहां पर आपको 100% रिवीजन मिल जाएगा with the top educators in the country. Now final stages हैं, ये बैचेस को ज्वाइन करना ज़रूरी है, अभी ज्वाइन कीजिए। अर्ली बर्ड ऑफर यहाँ पर आपका चल रहा है 25,000 और 30,000 में आपको 6 महीने का Subscription मिल रहा है। और अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं NDLIVE10 तो आपको एडिशनल 10% डिस्काउंट मिलेगा और मेरी गाइडेंस भी मिलेगी आपकी तैयारी में। तो don't forget to use my code NDLIVE10 also. चलिए, रफ्तार में आपको ये सब दिग्गज पढ़ाने वाले हैं बायलिंगुअल, वहीं आपको एक्सेलरेट में पढ़ाने वाले हैं ये सभी India के top educators in English language, English batches होंगे ये। सीसैट के लिए भी हम एक ऑफर लेकर आए हैं जहां पर बाईस, बारह दिसंबर से आपके बैचेस शुरू हो रहे हैं विद इंट्रोडक्टरी प्राइस। अभी जाइए इसको एनरोल कर लीजिए विद माई कोड NDLIVE10। और सीसैट को ब्लॉकेज मत बनने दीजिए अपने सिलेक्शन में UPSC की। नाउ ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल है, हो सकता है फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हो कुछ हो तो आपको 0% ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल है, ये भी आप अवेल कर सकते हैं प्लेटफॉर्म पे। Last mile which is a free interview guidance program, हम सभी जानते हैं कि मेंस का रिजल्ट अब किसी भी दिन आ सकता है, तो अगर आपको लगता है कि आप इंटरव्यू देने वाले हैं तो डेफिनेटली जाइए और ज्वाइन कीजिए। फ्री गाइडेंस प्रोग्राम है, बहुत सारे यहाँ पर बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ 2018 से 2021 तक के मेंस GS PYQs ये वीडियो सॉल्यूशंस लाइव है प्लेटफॉर्म पर, जाइए डाउट एंड सोल्यूशन सेक्शन में और जाकर उनको देख लीजिए। So that is it from my side guys. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel. Also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless.